Hi and welcome back to the channel के आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे हम लोग आके अपना जो dailyhunt अकाउंट है उसके अंदर बैंक अकाउंट ऐड करेंगे। मुझे पता है कि आपने पहले भी ये video देख लिया होगा, लेकिन इस video में मैं आपको आके डेस्कटॉप मतलब आपका अगर लैपटॉप है उसके अंदर कैसे आपको ऐड करना है उसके बारे में पूरा का पूरा प्रैक्टिकल video है। आपने अगर देखा नहीं है कि कैसे हम लोग आके मोबाइल के अंदर भी ऐड कर सकते हैं इन डिटेल्स को, तो आप हमारा ऊपर जो प्लेलिस्ट है उस video को देख लीजिए, उसके अंदर आपको मिल जाएगा और फिर आप इस video को देख सकते हो। आप अगर यहाँ पे आपके पास डेस्कटॉप है, आप अगर मोबाइल फ़ोन के अंदर नहीं करना चाहते हो तो आप आके इस डेस्कटॉप के अंदर भी कर सकते हो। चलिए हमारे video के और बढ़ते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए। लेकिन video में आगे बढ़ने से पहले आप अगर इस चैनल पे नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा। चलिए हमारे video की ओर बढ़ते हैं गाइस।
गाइस तो हम लोग यहाँ पे हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पे आ चुके हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हम लोगों ने dailyhunt का जो अकाउंट है वो खोल के रखा है। और यहाँ पे देखिए गाइस, जैसे कि आपको पता है इसी महीने के अंदर मैंने स्टार्ट किया था dailyhunt का अकाउंट। आपने हमारा पुराने वीडियोस नहीं देखा है तो ऊपर प्लेलिस्ट का एक लिंक है, आप जाके पूरा का पूरा वीडियोस देखिए, जिसके अंदर मैंने आपको कहा था कि कैसे आपको ग्रो करना है, वो चीज़ मैंने भी अप्लाई किया था, राइट। तो मैंने यहाँ पे अप्लाई किया तो देखिए यहाँ पे 62 फॉलोअर्स मिला है इसी महीने के अंदर, और कुल मिला के 17 पोस्ट मैंने किया है। और व्यूज़ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 1241 व्यूज़ मिला है और शेयर 1088 और लाइक्स भी यहाँ पे देखिए 1868 है। लेकिन आज का video हम लोग आके कैसे हम लोग आके प्रमोट करेंगे उसके बात नहीं है। आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग हमारा bank details ऐड करेंगे dailyhunt पे। पेज पिछला वाला जो video था dailyhunt का, उसके अंदर मैंने बताया था कि मोबाइल के अंदर कैसे आपको submit करना है आपका bank details. बट आज के इस video में हम लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग आके dailyhunt का जो बैंक अकाउंट है कैसे ऐड करेंगे हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पे, मतलब हमारे लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप पे। ये देखिए यहाँ पे bank details लिखा है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आते हैं लॉगिन टिक मार्क है, फिर फ़ोन नंबर टिक मार्क है, उसके बाद प्रोफाइल सबमिशन टिक मार्क, फिर वर्क अप्रूवल पेंडिंग लिखा है, वो भी हमारा टिक मार्क हो चुका है, मतलब ये सब कुछ चेक हो गया। अब हमारा फिफ्थ स्टेप है यहाँ पे बैंक का जो डिटेल है उसे submit करना है, वो टिक मार्क हो गया तो यहाँ पे काम खत्म। लास्ट में ये लोग अपना bank details को एक बार चेक कर लेंगे, उसके बाद अप्रूवल हो जाएगा, राइट। तो हम लोग यहाँ पे टैप करेंगे फिफ्थ के ऊपर। जब हम आके बैंक डिटेल सबमिशन के ऊपर टैप करेंगे पांचवें नंबर पे, तो एक और लिंक ओपन हो गया, देखिए क्रिएटर अकाउंट ही है। और यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे आपको अपना ये देखने को मिल जाता है ईमेल आईडी, जो कोई भी ईमेल आईडी से आपने क्रिएट किया होगा dailyhunt का अकाउंट, तो यहाँ पे आपको उसका ईमेल आईडी मिल जाएगा। और नीचे जाते ही यहाँ पे अकाउंट नेम मतलब जिस किसी का बैंक अकाउंट आप यहाँ पे देने वाले हो उसका अकाउंट का नाम। जैसे कि आप अगर यहाँ पे एबीसी हो तो आपको एबीसी आपके बैंक अकाउंट में भी लिख के रखना चाहिए। अगर एबीसी आपके बैंक अकाउंट में है तो आप यहाँ पे अपना अकाउंट नेम दे सकते हो। फिर बैंक नेम मतलब कौन सा बैंक है, एसबीआई है तो आप आके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिख सकते हो। आप अगर बैंक ऑफ बड़ौदा हो तो बैंक ऑफ बड़ौदा भी लिख सकते हो। हो गया। फिर यहाँ पे आपको submit करना पड़ेगा आपका बैंक नंबर, जो कोई भी आपका अकाउंट नंबर है उसे आप आके यहाँ पे submit कर दीजिए और फिर यहाँ पे हो जाएगा काम। जो कोई भी यहाँ पे रेड मार्क है वो इंपॉर्टेंट है, राइट, आप इसे बिना फिल करे नहीं जा सकते हो। फिर आईएफएससी कोड, आईएफएससी कोड आपको पता नहीं है कहाँ में है तो आप आके क्या कर सकते हो, आपका पासबुक ओपन कीजिए, वहाँ पे देखिए आईएफएससी कोड करके लिखा होगा पासबुक के अंदर। अगर फिर भी ना मिले तो आपका जो ब्रांच है, ब्रांच का नाम के साथ आप अगर गूगल में सर्च करते हो आईएफएससी कोड करके तो आपको देखने को मिल जाएगा गूगल में भी, राइट। फिर बैंक का जो एड्रेस है वो इधर आप आके टाइप कर सकते हो। फिर यहाँ पे देखिए यूज़र एड्रेस, यूज़र एड्रेस में आपको देना पड़ेगा आपका जो बैंक में आपने अपना खुद का एड्रेस डाला था उसे आप आके यहाँ पे डालोगे। वो डाल दिया, डालने के बाद आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है जो कि वैलिडेट होगा, ओके। आपके पास अगर पैन कार्ड का नंबर ना हो तो आप आके पैन कार्ड के लिए अप्लाई कीजिए। और यहाँ पे देखिए पैन कार्ड मैंडेटरी है तो आपको पैन कार्ड भी डालना पड़ेगा। फिर लास्ट स्टेप के अंदर आपको अपलोड करना पड़ेगा एक कैंसिल चेक। कैंसिल चेक क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। नॉर्मल चेक लिखिए, जैसे कि यहाँ पे नॉर्मल चेक लीफ आपको मिलता है बैंक से, सेम उसी तरह का एक चेक लीफ लीजिए और उसके सामने दो लाइन खींचे और उसके अंदर कैंसिल करके लिख लीजिए तो एक चेक आके कैंसिल हो जाएगा, राइट। आप अगर स्क्रैच करते हो मतलब दो लाइन डाल के अंदर कैंसिल करके लिख लो तो हो जाएगा कैंसिल चेक। उसे आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा क्योंकि चेक के अंदर भी आपका बैंक अकाउंट नेम लिखा रहेगा तो इन लोगों को सुविधा होगा कि ये आपका ही अकाउंट है, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपको पैन कार्ड का एक कॉपी उठा के आपको डालना पड़ेगा। मतलब आप आके कैम स्कैनर तो है नहीं तो आप आके गूगल स्कैन करके है उसे आप यूज़ कीजिए, उसे स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर देना, राइट। मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया होगा कि कैसे आपको अपना बैंक डिटेल submit करना है dailyhunt creator अकाउंट पे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आप इस चैनल पे नया गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you for watching this video guys, thank you.